मंजिलें उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। तो हम लोग का हौसला बुलंद होना चाहिए। हौसला अगर बुलंद है तो हम कुछ भी कर सकते हैं। आइए चलते हैं हम लोग नीति श्लोका। सातवां चैप्टर है हम लोग का नीति श्लोका। नीति का मतलब होता है नियम कानून। नियम, नीति मतलब नियम या कानून, या तो कह सकते हैं फिर यहाँ पर एक तरह से ज्ञान भी इसको हम कह सकते हैं। श्लोका मतलब होता है पद, पद या कविता भी इसको कहते हैं हिंदी में। श्लोका मतलब पद, ठीक है। तो नीति श्लोका मतलब नियम कानून से संबंधित कविता। और तो कैसा नियम कानून? तो ज्ञान से संबंधित जो है ये क्या है? नियम कानून है, कविता है। अब देखिए हम लोग चलते हैं नीति श्लोका जो पाठ है, नीति श्लोका पाठ जो ध्यान से सुनिएगा। नीति श्लोका पाठ, नीति श्लोका पाठ जो है लिया गया है महाभारत के उद्योग पर्व से, महाभारत के उद्योग पर्व से, महाभारत के उद्योग पर्व से। कहाँ से? उद्योग पर्व से लिया गया है, उद्योग पर्व से लिया गया, सॉरी उद्योग पर्व, उद्योग पर्व से लिया गया है, महाभारत के उद्योग पर्व से लिया गया है। और उद्योग पर्व के 33 से 40वें अध्याय, 33 से 40वें अध्याय से हमारा क्या लिया गया है? नीति श्लोका। तो नीति श्लोका पाठ जो है महाभारत के उद्योग पर्व से लिया गया है और यह जो है 33 से 40वें अध्याय से लिया गया है। नीति श्लोका के जो लेखक हैं महात्मा विदुर, महात्मा विदुर हैं, महात्मा विदुर, महात्मा विदुर है। महात्मा विदुर थे कौन? तो महात्मा विदुर जो थे धृतराष्ट्र के महामंत्री, धृतराष्ट्र के, धृतराष्ट्र के महामंत्री थे। और धृतराष्ट्र जो था कौरवों के पक्ष से जो है राजा था, दुर्योधन का पिता था। तो सबसे पहला क्वेश्चन बनेगा कि नीति श्लोका पाठ कहाँ से लिया गया है? तो महाभारत के उद्योग पर्व से। किस अध्याय से लिया गया है? तो 33 से 40वें अध्याय से। और उसके बाद बताए कि नीति श्लोका का लेखक कौन है? तो महात्मा विदुर हैं। और महात्मा विदुर कौन थे? तो धृतराष्ट्र के महामंत्री थे। और धृतराष्ट्र जो था कौरव पक्ष से था, जो दुर्योधन के पिता था। अब चलते हैं हम लोग चैप्टर देखते हैं, ध्यान से सुनिएगा, एक एक बात जो है आपको समझ में आएगा। कहता है, ध्यान से सुनिएगा, कहता है अयं पाठः सुप्रसिद्धस्य ग्रन्थस्य महाभारतस्य उद्योग पर्वणः अंश विशेष रूपाय विदुर नीतेः संकलितः। कहता है कि अयं पाठ, यह पाठ, यह पाठ मतलब नीति श्लोका, यह पाठ सुप्रसिद्धस्य ग्रंथस, बहुत ज्यादा प्रसिद्ध ग्रंथ महाभारत का, महाभारत एक प्रसिद्ध ग्रंथ है। तो वही कह रहा है कि यह पाठ जो है सुप्रसिद्ध ग्रंथ, बहुत ही प्रसिद्ध ग्रंथ महाभारत के उद्योग पर्व का अंश विशेष है, अंश विशेष रूप में है। मतलब कहने का कि यह जो नीति श्लोका पाठ है महाभारत के उद्योग पर्व से लिया गया है, तो उद्योग पर्व के कैवें अध्याय से, तो 33 से 40वें अध्याय से लिया गया है। और यह जो है किसके द्वारा लिखा गया है, तो विदुर के द्वारा विदुर नीति संकलित है। तो विदुर नीति जो है विदुर के द्वारा जो है प्रश्न उत्तर किया, विदुर जो है क्या करते हैं, ये बोलते हैं और उसी को लिख दिया जाता है, तो उसी को कहा गया था विदुर नीति, और उसी से ही आया है क्या, नीति श्लोका। और विदुर नीति जो है किसमें है, महाभारत में, तो महाभारत के उद्योग पर्व से लिया गया है। अयं पाठः सुप्रसिद्धस्य ग्रंथस्य महाभारतस्य उद्योग पर्वणः अंश विशेष रूपाया विदुर नीति संकलिता। यह पाठ सुप्रसिद्ध ग्रंथ महाभारत के उद्योग पर्व का अंश विशेष है जो विदुर नीति के नाम से संकलित है। आगे देखिए, योद्धम योद्धम आसनम प्राप्य धृतराष्ट्रो मंत्री प्रवरं विदुरं स्वाचितस्य शान्ते कांश्चित् प्रश्नानां नीति विषयाकान पृच्छति। कहता है कि यह जो है क्या होता है कि जब युद्ध जो है नजदीक आता है, महाभारत सुने होंगे कि महाभारत जो हुआ था दो पक्ष में, पांडव और कौरव, पांडव और कौरव के पक्ष से, पांडवों के तरफ से पांचों भाई थे और उसके बाद एक कृष्ण भगवान भी थे। पांडवों के तरफ से पांचों भाई थे, युधिष्ठिर, भीम और उसके बाद जो है अर्जुन, उस प्रकार से जो है पांच भाई पांचों थे, ठीक है ना। तो नकुल और सहदेव भी थे। उसके बाद जो है कौरव पक्ष जो था, कौरव पक्ष के तरफ से जो है ये क्या था, धृतराष्ट्र थे। और उसके बेटा जो था कौन था, तो बेटा जो था धृतराष्ट्र का जो पुत्र था वो दुर्योधन था। तो जब युद्ध नजदीक आ जाता है तो धृतराष्ट्र क्या करते हैं कि युद्ध नजदीक आने पर, युद्धम आसनम प्राप्त, युद्ध नजदीक आने पर धृतराष्ट्रो धृतराष्ट्र मंत्री प्रवरम विदुरम, मंत्री महामंत्री विदुर से, महामंत्री विदुर से स्वचित्त से शांति, अपने चित्त की शांति के लिए, क्योंकि ये जो है अंधे थे और अंधे थे तो ये राज्य में थे, तो इससे संबंधित कुछ प्रश्न पूछते हैं युद्ध से संबंधित, तो अपने चित्त की शांति के लिए काश्चित प्रश्नानाम, कुछ प्रश्नों को नीति विषय का, नीति से संबंधित कुछ प्रश्न पृच्छति पूछते हैं। युद्ध नजदीक आने पर धृतराष्ट्र जो, जो धृतराष्ट्र जो थे अपने महामंत्री विदुर से अपने मन की शांति के लिए कुछ नीति से संबंधित, ज्ञान से संबंधित जो है कुछ प्रश्न करते हैं। कौन प्रश्न करते हैं? तो प्रश्न करते हैं धृतराष्ट्र। और किससे प्रश्न करते हैं? तो महात्मा विदुर से। आगे देखिए, आगे कहता है तेषाम समुचित उत्तरम विदुरो ददाति, और उनके प्रश्नों का समुचित उत्तर, समुचित उत्तर मतलब सही सही उत्तर, विदुरो ददाति, विदुर जो है उनके प्रश्नों का समुचित उत्तर देते हैं। उनके जो प्रश्न होता है उनका सही सही उत्तर देते हैं। जितना भी प्रश्न करते हैं महात्मा विदुर से धृतराष्ट्र, उनके सभी प्रश्नों का उत्तर महात्मा विदुर जो है उचित उचित सही सही देते हैं। आगे देखिए क्वेश्चन आ सकता है कि प्रश्न कौन करता है, तो प्रश्न जो करता है धृतराष्ट्र, उत्तर कौन देता है, तो उत्तर जो देते हैं महात्मा विदुर देते हैं। आगे कहता है तद एव प्रश्न उत्तर रूपम ग्रंथ रत्नम विदुर नीति, तो तब से ही उसके बाद ही प्रश्न उत्तर के रूप में ग्रंथ रत्नम, ग्रंथ के रूप में विदुर नीति, विदुर नीति नाम का एक प्रश्न उत्तर का, प्रश्न और उत्तर, प्रश्न और उत्तर के रूप में एक विदुर नीति ग्रंथ जो है क्या हो जाता है, बन जाता है। मतलब महात्मा विदुर जो थे ये जो उत्तर देते हैं और धृतराष्ट्र जो प्रश्न करते हैं, तो उनका उत्तर और प्रश्न जो होता है तो उसको एक रचना के रूप में तैयार कर दिया जाता है, किताब के रूप में, और उसको कहते हैं विदुर नीति। आगे देखिए, इयम अपि भगवद गीता एव महाभारतस्य अंगम अपि, महाभारतस्य अंगम अपि स्वतंत्र ग्रंथ रूपा वर्तते। कहता है भगवद गीता इयम अपि, यह भी भगवद गीता है, भगवद गीता के तरह ही, जैसे भगवद गीता है वैसे ही कहता है महाभारत अंगम अपि, महाभारत का अंग है, महाभारत का क्या है, अंग है, स्वतंत्र ग्रंथ रूपा, और स्वतंत्र ग्रंथ के रूप में भी है। जैसे भगवत गीता जो है हिंदू धर्म का सबसे पवित्र ग्रंथ माना गया है, और भगवत गीता जो है महाभारत का ही अंग है। भगवत गीता जो है महाभारत का ही अंग है, लेकिन एक स्वतंत्र ग्रंथ है। वैसे ही विदुर नीति जो है महाभारत का अंग है और एक स्वतंत्र ग्रंथ के रूप में भी है। तो इस प्रकार से जो है आगे चलते हैं हम लोग। इसमें श्लोक दिया गया है, तो नीति श्लोका पाठ में टोटल जो है दस श्लोक दिया गया। क्वेश्चन आया है इस बार 2023 में आया था कि नीति श्लोका पाठ में कितने श्लोक है, तो आपका दस श्लोक है। कितने पद है, तो दस पद है। पढ़ना है इसको आपको एक से दो बार वीडियो देखिएगा, आपको पढ़ने के लिए आ जाएगा, मेहनत करिएगा तो। देखिए क्या कहता है, एक बार हम पढ़ देते हैं। अयं पाठः सुप्रसिद्धस्य ग्रन्थस्य महाभारतस्योद्योग पर्वणः अंश विशेष रूपाया विदुरनीते संकलितः। युद्धम आसनं प्राप्य धृतराष्ट्रो मंत्री प्रवरं विदुर अं स्वाचितस्य शान्ते काश्चित् प्रश्नानां नीति विषयाकान् पृच्छ्यते।
तेषां समुचित उत्तरं विदुरो ददाति तदेव प्रश्नोत्तरं ग्रंथ तद उत्तर रूपम ग्रंथरत्नं विदोरनीतिः। इयम् अपि भगवद्गीता एव महाभारतस्य अंगम अपि स्वतंत्र ग्रंथरूपः वर्तते। इस प्रकार से इसको पढ़ना है, बाकी हिंदी हम बता चुके हैं। आगे चलते हैं, अब श्लोक में चलते हैं, बड़ा मस्त चैप्टर है। देखिए पहला श्लोक जो है बुआ आपके जो है बोर्ड पर दिया गया, ध्यान से देखिएगा। ये पहला श्लोक देखिए, यहाँ पहला लिखा हुआ कहता है यस्य कृत्यम ना विद्वन्ते शीतम उष्णम। यहाँ देखिए, यहाँ से माँ हो जाएगा, ई उ जो है ऐसे हो जाएगा, ऐसे शीतम प्लस में उष्णम, शीतम प्लस उष्णम, तो शीतम उष्णम भयम रति समृद्धि। यहाँ से रा जो है दो भाग में टूटेगा, एगो आधा रा बनेगा और आ बनेगा, ठीक है। संधि जब पढ़ाएंगे तो वहां पता चलेगा। और ई रा जो है विसर्ग बन जाएगा, तो ई रा के बदले में यहाँ विसर्ग दे देंगे, और ई रा तो खत्म हो ही गया, जैसे बच गया आ, तो यहाँ से हो जाएगा आ समृद्धि। और ये जो वा, ये जो रेफ है इसका हम विसर्ग बना देंगे। तो ध्यान से देखिए, पढ़ेंगे इसको समृद्धि आ, यहाँ देखो आ पढ़ेंगे, आ समृद्धि वा, रेफ वाला विसर्ग बन गया, तो समृद्धि आ समृद्धि वा सा वै पंडित उच्यते। फिर से एक बार देखिए, कहता है बुआ यस्य कृत्यं न विध्वन्ते शीतमुष्णं भयं रतिः समृद्धि या समृद्धि वा सा वै पंडित उच्यते। ऐसे पढ़ना है। कहता है यस्य मतलब जिसके, यस्य मतलब जिसके, कृत्य मतलब कार्य, कृत्य मतलब कार्य, ना मतलब नहीं, विघ्नवंती मतलब बाधा पहुंचाना, शीतम उष्णम, शीत मतलब ठंडा और उष्णम मतलब गर्मी, तो ठंडा और गर्मी, भय मतलब डर, भय मतलब डर, और रति मतलब होता है प्रेम, रति मतलब प्रेम। कहता है जिसके कार्य को मतलब जिस व्यक्ति के कार्य को आपका क्या क्या, तो पहला ठंडा, दूसरा गर्मी, भय, प्रेम, ठंडा गर्मी भय प्रेम, समृद्धि असमृद्धि, समृद्धि के मतलब जो होता है सुख संपत्ति, सुख संपत्ति बुआ, सुख संपत्ति। असमृद्धि मतलब गरीबी लाचारी, गरीबी और कची लाचारी या समस्या, गरीबी लाचारी समस्या। तो कहता है समृद्धि असमृद्धि, समृद्धि मतलब सुख संपत्ति, असमृद्धि मतलब गरीबी और लाचारी। सब है पंडित उच्यते। तो जिस व्यक्ति के कार्य को ठंडा, गर्मी, भय, प्रेम, समृद्धि, असमृद्धि इत्यादि प्रभावित नहीं करता है तो वैसे व्यक्ति को हम पंडित कहते हैं। ये बता रहे हैं कौन, महात्मा विदुर जो है धृतराष्ट्र को, कि पंडित आखिर हम किसे कहेंगे। पंडित मतलब यहाँ पर ज्ञानी से है, ये पंडित जी जो झोला टांग के जाते हैं उसको नहीं।
ये नहीं कि जो बच्चा नहीं पढ़ा, पंडित किसे कहते हैं, तो जो पूजा कराता है, शादी ब्याह कराता है, टिक्का रखता है, इधर जो है टिक्की बढ़ाता है, उसके बाद दाढ़ी बढ़ाता है, उसको पंडित कहते हैं। नहीं, यहाँ पर जो पंडित होगा कह रहा है जिसके कार्य को ठंडा गर्मी भय प्रेम, ठंडा गर्मी भय प्रेम और समृद्धि या समृद्धि इत्यादि प्रभावित नहीं करता है, वह व्यक्ति ही पंडित कहलाता है। अगर आप पढ़ रहे हैं, अगर आपको गर्मी लग रहा है फिर भी आप पढ़ रहे हैं, अगर आपको ठंड है ठंड में भी पढ़ रहे हैं, अगर आपको जो है कोई चीज़ नहीं आ रहा है फिर भी उसको बार बार पढ़ने का प्रयास कर रहे हैं, आप डर नहीं रहे हैं कि नहीं हमसे होबे नहीं करेगा, आप बार बार उसको पढ़ने का प्रयास कर रहे हैं, सीखने का प्रयास कर रहे हैं। और उसके बाद अगर आपको किसी से प्रेम है, माँ हो, पिता हो, भाई हो, बहन हो, और या तो फिर कोई और हो, और उससे प्रेम के चक्कर में जो है आप पढ़ाई अगर छोड़ दिए, तो अगर आप पढ़ाई छोड़ दिए तो आप पंडित नहीं हैं। लेकिन अगर आपको अगर कहीं से फ़ोन आ रहा है लेकिन पढ़ रहे हैं तो उस समय कुछ नहीं, फ़ोन उसका ब्लॉक करो और उसके बाद पढ़ते हैं, तो इसका मतलब ऐसा व्यक्ति, मतलब क्या हुआ कि उसको ने ठंडा प्रभावित किया, ने गर्मी प्रभावित किया, ने भय प्रभावित किया, ने प्रेम प्रभावित किया, तो वैसा व्यक्ति को पंडित कहा जाता है। अगर गरीबी है तो कोई बात नहीं, फिर भी आप अगर पढ़ रहे हैं, अपना काम कर रहे हैं, तो उसके बाद जो है समृद्धि, अगर समस्या है तो अपना काम छोड़ दिया, तो वैसा व्यक्ति पंडित नहीं। तो एकदम कुछ भी हो जाए लेकिन आपका जो काम है, जैसे हम लोग विद्यार्थी हैं तो विद्यार्थियों का काम है पढ़ना, तो चाहे गरीबी हो, अमीरी हो, सुख हो, दुख हो, या तो फिर कुछ भी हो, ठंडा गर्मी रहे, भय रहे, प्रेम रहे, किसी से अगर प्रेम है फिर भी कुछ नहीं, नंबर ब्लॉक, उसके बाद पहले पढ़ाए, पढ़े के टाइम में पढ़ाए। ये नहीं कि आप पढ़ रहे हैं, मोबाइल थरथरा रहा है, काट दिया, ओकर बाद जो बतिया रहे हैं, तो वैसा नहीं होना चाहिए। तो जिसके कार्य को, फिर से एक बार देखिए, क्वेश्चन बनेगा दो नंबर का, तो जिसके कार्य को, यहाँ पर लिखे भी हैं, जिसके कार्य को ठंडा गर्मी भय प्रेम समृद्धि और असमृद्धि बाधा नहीं पहुंचाता है, मतलब प्रभावित नहीं करता है, वह ही पंडित कहलाता है, वैसा व्यक्ति पंडित कहलाता है। दो पंक्ति और नीचे दिया है, इसको मिला करके पंडित का परिभाषा बनेगा। तो इसका हिंदी और इसका हिंदी जब मिला के लिखेंगे तो बन जाएगा पंडित का परिभाषा। तो देखते हैं अगला श्लोक, उसके बाद पूर्ण रूप से पंडित का परिभाषा समझ जाएंगे। अब देखिए क्या कहा गया है अगला, तत्वज्ञः सर्वभूतानां, तत्वज्ञः सर्वभूतानां योग्यः सर्वक्रमाणां उपायज्ञो मनुष्याणां नरः पंडितोच्यते। कहता है तत्वज्ञः सर्वभूतानां योग्यः सर्वक्रमाणां उपायज्ञो मनुष्याणां नरः पंडितोच्यते। कहता है कि तत्वज्ञ जो सभी प्राणियों के तत्वों को जानता, तत्व मतलब होता है रहस्य, आत्मा, तो जो सभी भूत मतलब यहाँ पर भूतानाम मतलब प्राणी होता है, ठीक है, तो जो सभी प्राणियों के रहस्य को जानता है, योग्यानाम सर्वक्रमाणाम जो सभी कर्मों का योग्य जानता है, कर्मानाम सभी कर्मों का फल जानता है कि कौन सा काम करने से क्या फल मिलेगा।
सभी कर्मों का फल, अगर आप जो है जो है किसी को लूटते हैं, क्या करते हैं, किसी का घर में चोरी करते हैं, किसी को घर में डकैती करते हैं, आप किसी को जान से मार देते हैं, तो क्या उसका प्रभाव पड़ेगा, क्या कर्म का फल मिलेगा। अगर जो है आप जो है कि किसी को आप मदद कर रहे हैं तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या फल मिलेगा। मतलब जो सभी कर्मों का, सभी कर्मों का क्या जानता हो, योग जानता हो, करने के लिए जानता हो, या तो फिर उसके फल के बारे में जानता हो कि क्या प्रभाव पड़ने वाला है। उपायज्ञो मनुष्यानाम, जो मनुष्यों के उपायों को जानता है, मतलब मनुष्य के उपायों को जानने वाला, मनुष्य के उपायों को जानने वाला, मतलब कहने का कि अगर मनुष्य का किसी प्रकार का कोई समस्या है तो उसका समाधान कैसे होगा, उसको जानने वाला, उसको क्या करने वाला, जानने वाला व्यक्ति जो है क्या कहलाता है, तो पंडित कहे जाते हैं, पंडित कहलाता है। क्वेश्चन आएगा कि पंडित किसे कहा जाता है, तो ऊपर वाला जो श्लोक बताया दोनों, दोनों को मिलाकर लिखा जाएगा। तो ध्यान से देखिए, तत्वज्ञ सर्वभूतानां योग्य सर्वक्रमाणाम उपायज्ञो मनुष्याणां नरः पंडित उच्यते। जो सभी प्राणियों के रहस्य को जानता हो, जानने वाला, सभी कर्मों का योग जानने वाला और मनुष्यों के समस्याओं का समाधान जानने वाला व्यक्ति पंडित कहलाता है। अब दोनों को मिला करके क्या करेंगे, पंडित का परिभाषा लिखेंगे। तो ध्यान से देखिए, ऐसे लिखेंगे, कहेगा कि पंडित किसे कहा जाता है, I am B B I है, तो जिसके कार्य को ठंडा, गर्मी, भय, प्रेम, समृद्धि, असमृद्धि इत्यादि बाधा नहीं पहुंचाता है। अब यहाँ से करेंगे तथा जो सभी प्राणियों को, रहस्यों को जानता है, सभी कर्मों का योग जानता है और मनुष्य के समस्याओं का समाधान जानता है, तो उस व्यक्ति को पंडित कहा जाता है। अगला जो है हम लोग का, अगला ध्यान से देखिए, अगला हमारा श्लोक देखिए क्या कहता है, अनाहुता परविस्थिति या पृष्ठो बहुभास्ते, इसमें मूर्ख के बारे में बताया गया है, ध्यान से देखिए। अनाहुता परविस्थिति या पृष्ठो बहुभासते अविश्वस्यते विश्वस्य इति मूढ़चेता नराधमः। कहता है अनाहुता परविस्थिति, जो बिना बुलाए प्रवेश करता है, मतलब आता है, जो बिना बुलाए आता है। आपृष्टो बहुभासते, बिना पूछे, आपृष्टो मतलब बिना पूछे, बहुभासते मतलब बहुत बोलना, तो जो बिना पूछे बहुत बोलता है। अविश्वस्यते विश्वस इति, जिस व्यक्ति पर विश्वास नहीं करना चाहिए, अविश्वस्यते विश्वास इति, जिस पर विश्वास नहीं करना चाहिए उस पर भी विश्वास कर लेता है, तो मूढ़ चेता नराधमा, वैसा व्यक्ति नरों में सबसे मूर्ख माना गया, नीच माना गया। समझिए ध्यान से, अब आपको कोई बुलाया नहीं, आप बिना बुलाए चल गए तो मूर्खे नहीं, आप बुलाए नहीं करे तो काल जाएंगे। उसके बाद पूछा किसी और से, मान लीजिए कि कोई और है, उससे पूछ रहा है कि तुम्हारा घर कहाँ है। अब जो है तुम बोलना शुरू कर दिया, मेरा घर यहाँ है, मेरे पिताजी का नाम यहाँ है, माताजी का नाम यहाँ है, मैं इतना भाई हूँ, शादी सेट हो रहा है तो अब पूछा बताओ बुआ छोटू कि तुम कितना भाई है, तो बोला हम इतना भाई है, हमारे बाबूजी इतना भाई है, हमारे माता इतना बहन है, उसके बाद हमारा घर यहाँ है, नैहर यहाँ है, ससुराल यहाँ है। अगर इस तरह से तुम बोलना शुरू कर दिया फालतू फालतू, तो क्या समझेगा कि मूर्ख है, पूछे खाली नाम तो ये पूरा खानदान के नाम उलट रहा है। तो जो बिना बुलाए आता है, जो बिना पूछे बहुत बोलता है, और अब तुम जान रहा है, सब लोग को पता है कि कोई आदमी जो है अच्छा आदमी नहीं है, विश्वास के लायक नहीं है, लड़ाई झगड़ा करने वाला है, गाली गलौज करने वाला है, और उस आदमी पर तुम विश्वास किया। मान लिया हम जानते हैं कि एगो आदमी, मान लो कि ये आदमी है, जैसे मान लो कि ये आदमी है और एगो ई है तुम, ई है आदमी और ई जो देख रहा है नाक मुँह टेढ़ है, और ये बहुत ज़्यादा क्या है, खराब आदमी है, चोर चुहाड़ आदमी है, और तुम सीधा साधा आदमी और जान रहा है कि टेढ़ है, और आया तुम्हारे पास और उसके बाद जो है तुमको कहा कि दस हज़ार रुपया लाइए। अब तुम क्या कर लिया, इस पर विश्वास कर लिया, तुम दस हज़ार इसको दे देगा, तो अब क्या होगा, ये दस हज़ार तुम्हारा कहियो मिलेगा? एकदम नहीं मिलेगा। तो क्या हुआ कि मूर्ख बना कि नहीं तुम, जब जान रहा है कि आदमी अच्छा नहीं है तो इसको पैसा नहीं देना चाहिए। या तो फिर ये आदमी जो है झूठ बोले वाला आदमी है, और आप क्या करें, ये आदमी जो है एगो और आदमी है, मान लो तुम्हारा दोस्त है, और ये आदमी जो है एकदम खराब आदमी है, झूठ बोले वाला, ये तोरा तरह के कह दे कि तुम्हारा दोस्त जो है तुम्हारे बारे में फलाने फलाना बात बोल रहा था, ऐसे ऐसे गरिया रहा था, उल्टा पुल्टा बोल रहा था, तो क्या हुआ, अब तुम इस पर विश्वास कर लो, अब दोस्त से क्या कर लो, जाके लड़ जाओ। तो मूर्ख हुआ कि नहीं हुआ? ये आदमी पर विश्वास बिल्कुल करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। तो ये बोल रहा है कि जो बिना बुलाए आता है, जो बिना पूछे बहुत बोलता है, और वैसे व्यक्ति जिस पर विश्वास नहीं करना चाहिए, वैसे व्यक्ति पर भी अगर विश्वास कर लेता है, तो वैसे व्यक्ति को नरों में मूर्ख माना गया है, मनुष्यों में नीच और मूर्ख माना गया है। तो मूर्ख का परिभाषा कहेगा तो लिखेंगे कि वैसा व्यक्ति जो बुना बिना बुलाए आता है, बिना पूछे बहुत बोलता है, और जिस पर विश्वास नहीं करना चाहिए उस पर भी विश्वास कर लेता है, तो उसे मूर्ख कहा जाता है, उसे मूर्ख कहा जाता है। अगला देखिए हम लोग का अगला श्लोक है, अगला कहता है, ध्यान से सुनिएगा, बड़ा मस्त chapter है, एक एक बात जो है रहस्य छिपा हुआ है, जीवन में उतार लीजिए तो बहुत ज़्यादा जो है आप सक्सेस कर सकते हैं इससे। कहता है एको धर्म प्रंश्रयः क्षमय का शांतिरोत्तम विदय का प्रमा तृप्ति अहिंसिका सुखावह।
एको धर्म परम श्रेया क्षमय का शांतिरुत्तम विदय का प्रमा तृप्ति अहिंसका सुखावह। कहता है कि एक ही धर्म सबसे श्रेष्ठ है, श्रेय मतलब श्रेष्ठ, सबसे श्रेष्ठ जो है क्या है, तो एक धर्म है, धर्म को ही सबसे श्रेष्ठ माना गया है। परम मतलब उच्च होता है, मतलब श्रेष्ठ, सबसे श्रेष्ठ जो है एक ही धर्म को माना गया। सबसे उच्च जो है, सबसे उच्च किसे माना गया है, तो एक ही धर्म सबसे श्रेष्ठ है। क्षमा, सॉरी, क्षमा का शांति उत्तमा, क्षमा प्लस एका, क्षमा प्लस एका, जब तोड़ेंगे तो ऐसे बनेगा। तो एक क्षमा ही, एक क्षमा ही उत्तम शांति है। अगर आप जो है क्या सबसे श्रेष्ठ धर्म को माना गया है, धर्म का पालन करिए, और कोई धर्म ने खराब है और ना ही कोई अच्छा है। अगर अच्छा है तो सभी धर्म अच्छा है, खराब है तो सभी धर्म खराब है, सब धर्म अच्छा है अपने हिसाब से, ठीक है ना। तो एक धर्म जो मान लिया आप, वो समझिए आपका श्रेष्ठ है। आगे कहता है कि क्षमा का शांति उत्तमा, <coughs> क्षमा करने से, क्षमा करने से क्या होता है कि उत्तम शांति की प्राप्ति होता है। अगर आप जो है आपके साथ कोई कोई आया बदतमीजी कर दिया, कुछ उल्टा पुल्टा बोल दिया, और आप जो है उससे क्या हो रहे हैं, उलझ रहे हैं, लड़ झगड़ रहे हैं, तो आपको क्या होगा कि आज मान लिया वो लड़ा तो तुमको कुछ बोला और तुम बोलेगा, इस तरह से तुम्हारे दिमाग में जो है क्या होगा, शांत एकदम नहीं रहेगा। लेकिन अगर उल्टा पुल्टा बोला, तुम समझ रहा है कि वो आदमी अच्छा नहीं है, उसके साथ नहीं, तुम क्षमा कर दिया, अगर क्षमा कर देगा तो तुमको क्या मिलेगा, एकदम शांत महसूस करेगा, फिर उसके मन में जो है उल्टा सीधा बात नहीं चलेगा, उल्टा सीधा बात बिल्कुल भी नहीं चलेगा, उल्टा सीधा बिल्कुल भी बात नहीं चलेगा। तो ध्यान से सुनिए, तो कहता है एक ही धर्म सबसे श्रेष्ठ है और क्षमा ही एक उत्तम शांति है। क्षमा उत्तम शांति है, क्षमा करने से उत्तम शांति की प्राप्ति होती है। आगे विद्या का प्रमा तृप्ति, विद्या का प्रमा तृप्ति, एक विद्या जो है उससे परम तृप्ति मिलती है, परम संतुष्टि मिलती है। आगे कहता है अहिंसिका, ओ सॉरी, यहाँ पर फिर से देखिए, विद्या का प्रमा तृप्ति, विद्या मतलब विद्या, विद्या मतलब ज्ञान, विद्या मतलब ज्ञान। अगर आपके पास, आपके अंदर अगर ज्ञान आ जाता है तो आप अपने आप को जो है खुश महसूस करेंगे, संतुष्ट महसूस करेंगे। अगर हमारे पास ज्ञान है तो हम जो है ज्ञान के माध्यम से हर चीज़ प्राप्त कर सकते हैं। अगर हमारा कुछ खो गया, अगर हेरा गया या तो फिर कुछ बर्बाद हो गया, उतना ज़्यादा टेंशन नहीं होगा, हम संतुष्ट रहेंगे। केवल मेरा ज्ञान जो है कुछ नहीं होना चाहिए, क्योंकि ज्ञान से सारा चीज़ प्राप्त किया जा सकता है। तो वही कह रहा है कि विद्या का परमा तृप्ति, एक विद्या है, एक ज्ञान है जिससे परम तृप्ति मिलती है, परम संतुष्टि मिलती है। आगे कहता है अहिंसिका सुखावह, अहिंसिका सुखावह, अहिंसा जो है, और अहिंसा जो है परम सुख देने वाला है। अहिंसा के मतलब लड़ाई झगड़ा नहीं करना, हिंसा का मतलब लड़ाई करना और अहिंसा के मतलब लड़ाई झगड़ा नहीं करना। तो अगर हम किसी से विवाद नहीं करते हैं, लड़ाई झगड़ा नहीं करते हैं, तो हमें क्या प्राप्त होगा? सुख की प्राप्ति होगा। अगर देख लीजिए कि कोई व्यक्ति अगर किसी से लड़ता है तो क्या वो सुख रहता है? उसका जो है दोनों पक्ष का जो है क्या होता है? नुकसान। पैसा भी नुकसान होता है, समय बर्बादी होता है। अगर लड़ाई झगड़ा करता है, माथा कपार फट जाता है, तो क्या हुआ? उसका सुख चैन सब समाप्त। लेकिन अगर आप सुख चाहते हैं तो आप क्या करिए? अहिंसा का पालन करिए, मतलब किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करिए। आपको क्या क्या हमेशा क्या रहेंगे? सुखी रहेंगे। तो कहा गया, ध्यान से सुनिए फिर से एक बार, एको धर्म परम श्रेया क्षमय का शांतिरुत्तम विदय का प्रमा तृप्ति अहिंसिका सुखावह। कहता है कि एक ही धर्म को सबसे श्रेष्ठ माना गया है और एक क्षमा जो है उत्तम शांति है, और विद्या से ही परम तृप्ति होती है, पर, क्या परम संतुष्टि प्राप्त होती है, और अहिंसा से मतलब लड़ाई झगड़ा नहीं करने से हमें परम सुख की प्राप्ति होती है। इस प्रकार से जो है पांचवा क्या हो गया हमारा कंप्लीट। अगला चलते हैं छठा में, ध्यान से देखिए, पांचवा, सॉरी पांचवा हम लोग हम लोग पढ़ेंगे अभी, चौथा पढ़े थे। आइए पांचवा देखिए, कहता है त्रिविधम नरकस्येदं द्वारं नाशनम् आत्मनः कामाक्रोधस्य तथा लोभस्य अस्मात् एतत् त्रयं त्यजेत्। फिर से देखिए, त्रिविधम नरकस्येदं द्वारं नाशनम् आत्मनः कामक्रोध तथा लोभ लोभात् अस्मात् एतत् त्रयं त्यजेत्। कहता है कि त्रिविधम नरकस्य इदं द्वारम, नरक के तीन द्वार है। त्रिविधम नरकस्य इदं द्वारम, त्रिविधम मतलब तीन विधा मतलब प्रकार, नरकस्य इदम नरक के, द्वारम मतलब द्वार, नरक के तीन द्वार है, नरक के तीन द्वार है। नाशनम आत्मना, नाशनम मतलब जिससे नाश हो जाता है, किसका? आत्मना, आत्मा का। त्रिविधम नरकस्य इदम द्वारम, नरक के तीन द्वार है जिससे आत्मा का नाश हो जाता है, मतलब बुद्धि और विवेक सारा नष्ट हो जाता है। कब? काम क्रोधस्य तथा लोभस्य अस्मात् अस्माद् एतत् त्रयं त्यजेत्। देख लीजिए कि जब आपके अंदर काम वासना आ जाए तो उससे भी आपका जो है बुद्धि और विवेक सही गलत जो है सब भूल जाते हैं। क्रोध, अगर आप गुस्सा में होते हैं तो आप सही और गलत का निर्णय नहीं कर पाते हैं, जो मन में आता है उल्टा सीधा गाली गलौज सब बक देते हैं। तो क्रोध के समय क्या हो जाता है, हमारे आत्मा नष्ट हो जाता है, मतलब हम सही और गलत का निर्णय नहीं कर पाते हैं। अगला है लोभ, अगर आपके अंदर जो है लोभ की भावना आ जाए तो आप जो है कभी नहीं सोचिएगा सोचिएगा कि उसका धन हमारा हो जाए, तो ये क्या हुआ कि लोभ अगर करते हैं तो आप जो है ये नहीं सोचते हैं कि गलत बात है, लोभ नहीं करना चाहिए, तो इससे आत्मा का नाश हो जाता है। तो नरक त्रिविधम नरकस्येदं द्वारम नाशनम आत्मना काम क्रोधस्तथा लोभस्ते तत्रयं त्यजेत। कहता है कि तीन प्रकार के नरक के द्वार है, मतलब नरक के तीन द्वार है, नरक के तीन द्वार है, काम क्रोध और लोभ, काम क्रोध और लोभ, इससे आत्मा नष्ट हो जाती है, इसलिए त्रयम त्यजेत, इसलिए तीनों का त्याग कर देना चाहिए। आपको जो है तीनों का क्या कर देना चाहिए, त्याग कर देना चाहिए। अगला श्लोक छठा देखिए, छठा कहता है, ध्यान से सुनिए, षड दोषाः पुरुषे हातव्यम भूतिमिक्षिता निंद्रा तंद्रा भयम क्रोधम आलस्यम दीर्घसूत्रता। कहता है षड दोषा पुरुषने हातव्यम, छह दोषों को पुरुषों को मार देना चाहिए। पुरुषों को जो है हातव्यम मतलब मार देना, नष्ट कर देना, समाप्त कर देना। तो पुरुषों में जो है छह प्रकार के दोष पाया जाता है, तो उसे मार देना चाहिए। कैसे व्यक्ति को? भूतिम इच्छिता, जो भव्य ऐश्वर्य चाहता है, जीवन में कुछ बड़ा करना चाहता है, तो वैसे व्यक्ति को जो है छह दोष को दोष को खत्म कर देना चाहिए। कौन कौन? निंद्रा तंद्रा भयम क्रोधम आलस्यम दीर्घ सूत्रता। तो कौन कौन छह गो दोष है? तो पहला है निंद्रा, दूसरा है तंद्रा, तीसरा है भय, चौथा है क्रोध, पांचवा है आलस और छठा है दीर्घसूत्रता। अगर जीवन में कुछ बड़ा करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको नींद को त्यागना पड़ेगा। नींद जो है मैक्सिमम जो है छः से आठ घंटा, ये नहीं कि आप जो है बारह बजे जो है दिन में सुते अब बारह बजे रात के उठे, उसके बाद जो है बारह बारह घंटा अठारह अठारह घंटा सुत रहे, तो आपको जो है नींद को त्यागना पड़ेगा, कम सोना पड़ेगा। तंद्रा, तंद्रा मतलब अब आवश्यकता से अधिक खाना, खाना है दो रोटी और खाएगा चार रोटी, तो उसको क्या कर देना है, बंद कर देना है, दो रोटी खाना, दो रोटी की जगह डेढ़ रोटी खाना शुरू कर दीजिए। अगर खाना है छः रोटी तो खाएगा छप्पन रोटी, तो इसको भी क्या करना होगा, खत्म। छः रोटी खा रहा है तो उसको चार रोटी खाना शुरू करो, क्योंकि ज़्यादा खाने से हमें आलस आता है। उसके बाद जो है भय, भय, भय जो है आपके अंदर अगर डर है कि अगर हम ये नहीं सीख पाएंगे तो आप उस डर को पहले निकालिए। कोई भी काम करने जा रहे हैं तो आपको डर लगेगा, तो उस डर को पहले समाप्त कर दीजिए, तो डर को त्यागना होगा। अगला है क्रोध, आपको गुस्सा जो है बंद करना पड़ेगा, गुस्सा को कम करना पड़ेगा। फिर आपको आलस, आलस के मतलब हुआ कि आज पढ़ना है तो फिर कहेगा नहीं कल पढ़ेंगे, कल आया बारी तो फिर परसों पढ़ेंगे, तो इसको आपको त्यागना पड़ेगा। मतलब जो काम जिस समय में करना है उसी समय में करके समाप्त कर देना है, उसको टालते नहीं रहना। अगला है दीर्घ सूत्रता, तो कोई काम जितना समय का है, अगर पाँच मिनट लगना चाहिए तो उसमें पाँच मिनट ही लगाइए। अगर पाँच मिनट से आप ज़्यादा लगा देते हैं तो आप बताइए पाँच मिनट का क्वेश्चन है, आप एक घंटा लगाइएगा तो परीक्षा में तीन घंटा रहता है, तो बताइए परीक्षा फेल करिएगा कि नहीं। तो कहने का मतलब जो काम में जितना समय लगना चाहिए उतना ही लगाना है। अगर ज़्यादा अगर लगा देते हैं तो आप जो है क्या है, जीवन में कभी आगे नहीं बढ़ सकते हैं। तो अगर आप भव्य ऐश्वर्य चाहते हैं, सुख समृद्धि, धन संपत्ति चाहते हैं, तो आपको छह दोषों को त्यागना पड़ेगा। तो कौन कौन सा दोष है? तो निंद्रा है, तंद्रा है, भय है, क्रोध है, आलस्य, दीर्घ सूत्रता। देखिए इसका हिंदी ऐसे लिखे हैं कि ऐश्वर्य को चाहने वाले पुरुष, मतलब सुख समृद्धि, धन संपत्ति चाहने वाले पुरुष को निंद्रा, फिर कहता है तंद्रा, फिर कहता है निंद्रा हो गया तंद्रा, उसके बाद भय, फिर हो गया क्रोध, फिर आलस्य और दीर्घ सूत्रता, इन सभी चीजों को क्या कर देना चाहिए, इन छह दोषों को त्याग देना चाहिए। देखिए सारा लिख भी दिए हैं। निंद्रा मतलब अधिक सोना, तंद्रा मतलब अधिक भोजन करके अंगड़ाई लेना, भय मतलब डर, क्रोध मतलब गुस्सा, आलस मतलब समय से काम को टालते रहना, मतलब आज पढ़ेंगे कल पढ़ेंगे ऐसे करते रहना। उसके बाद दीर्घ सूत्रता मतलब किसी काम में अधिक समय लगाना। तो ये सब अगर लक्षण आपके अंदर है तो अगर आप चाहते हैं कि जीवन में कुछ बड़ा करें, ऐश्वर्य चाहें, इज्जत प्रतिष्ठा सम्मान प्राप्त करना है, तो यह छह दोषों को क्या करना पड़ेगा, आपको त्यागना पड़ेगा। क्वेश्चन आएगा कि पुरुषों में कितने प्रकार के दोष होते हैं और कौन-कौन। तो पुरुषों में छह प्रकार के दोष होते हैं, निंद्रा, तंद्रा, भय, क्रोध, आलस, दीर्घ सूत्रता। क्वेश्चन और उलट के कहेगा कि ऐश्वर्य चाहने वाले पुरुषों को कितने प्रकार के दोषों को त्यागना चाहिए, तो बस सेम यही लिखना है, कोई दिक्कत। अगला चलते हैं हमारा सतमा श्लोक, ध्यान से देखिए कहता है, सतमा देखिए कहता है, सत्येन रक्षते धर्मो विद्या योगेन रक्षते मिर्जया रक्षते रूपम कुलम वृतेन रक्षते। कहता है सत्येन रक्षते धर्मो, सत्य से धर्म की रक्षा होती है। सत्येन रक्षते धर्मो, सत्य से धर्म की रक्षा होती है। विद्या योगेन रक्षते, विद्या की रक्षा योग से। योग का मतलब होता है अभ्यास, योग का मतलब अभ्यास। अगर आपके अंदर ज्ञान है, धर्म की रक्षा जो होती है सत्य से, अगर धर्म को बचाना है तो आपको सत्य का पालन करना पड़ेगा, सत्य के मार्ग पर चलना पड़ेगा, सच्चाई को जानना पड़ेगा, वास्तविकता को जानना पड़ेगा। जैसे देखिए कोई भी साधु संत होते हैं, जब प्रवचन करते हैं तो उसमें बोलते हैं, हर व्यक्ति जो है, जितना भी जो है प्रवचन देने वाले लोग हैं साधु संत, हमेशा बोलते हैं सदा सत्य बोलिए। तो सदा सत्य बोलिए क्यों कहते हैं? क्योंकि सत्य से ही धर्म का पालन हो सकता है। तो क्वेश्चन आएगा कि सत्य से किसकी रक्षा होती है? तो धर्म की। विद्या योगेन रक्षते, विद्या की जो रक्षा होती है, ज्ञान की जो रक्षा होती है योग से। योग मतलब अभ्यास।
आप किसी चीज़ का जितना अभ्यास करिएगा, अगर मान लीजिए ये आप पढ़ लिए, अब पढ़ने के बाद जो है एक बार पढ़ लिए, उसके बाद सोचे कि परीक्षा में डायरेक्ट अब की करेंगे, लिखेंगे, तो आप इस चीज़ को भूल जाइएगा। लेकिन आप चाहते हैं कि इसको हम याद रखें, हमारे अंदर ज्ञान बना रहे, तो आपको बार बार इसको अभ्यास करना पड़ेगा, बार बार रिवीजन करना पड़ेगा। तो वही कह रहा है कि विद्या की रक्षा किससे है? अभ्यास से, योग से होता है। आगे कहता है मिर्जया रक्षते रूपम, रूप की रक्षा मिर्जया से, रूप की रक्षा मिर्जया से। और मिर्जया का अर्थ होता है आपका उबटन, और उबटन का अर्थ क्या होता है? स्वच्छता। आप जितना साफ सुथरा रहिएगा उतना ज़्यादा आपका रूप जो है अच्छा लगेगा। तो आपको अगर सुंदर दिखना है तो आपको क्या करना पड़ेगा? हमेशा साफ सफाई रहना पड़ेगा, साफ सुथरा रहना पड़ेगा। तो रूप की रक्षा किससे होती है? मिर्जया से, उबटन से, स्वच्छता से। आगे देखिए कहता है कुलम वृतेन रक्षते, आपके कुल की जो रक्षा होगी, आपके कुल की रक्षा किससे होगी? वृतेन से, वृत्त से, आपके कार्यों से। आप जैसा कार्य करिएगा वैसा जो है आपको, आपका जो कुल है, कुल मतलब वंश, आपका जो वंश है वैसा उन लोगों, जैसे अगर मान लिया जाए आप पढ़ लिख करके टॉप कर जाते हैं तो सब लोग कहेंगे कि नहीं फलना के बेटा जो है बहुत अच्छा, फलनी के बेटी बहुत अच्छा है। लेकिन अगर आप वही बच्चा अगर आप तुम फेल कर जाते हो बाबू, तब कहेगा कि नहीं फलना के बेटा है ये है खराब, फलना के बेटी खराब है। क्या हुआ? मतलब तुम्हारे कार्यों से तुम्हारे जो माता पिता, तुम्हारे जो वंश है, उन पर जो है सही और गलत जो है प्रभाव पड़ रहा है। तो कुल की जो रक्षा होती है किससे होती है? तो अच्छे आचरण से, चरित्र से, आपके कार्यों से। जैसा आप कार्य करिएगा वैसा जो है आपका वंश को क्या किया जाएगा, लोग कहेंगे। अगला चलते हैं, एक बार फिर से एक देख लीजिए, उसके बाद आगे चलेंगे। सत्येन रक्षते धर्मो विद्या योगेन रक्षते मिर्जया रक्षते रूपम कुलम वृतेन रक्षते। कहता है कि धर्म की रक्षा सत्य से, विद्या की रक्षा योग से, और रूप की रक्षा मिर्जया से, उबटन से और स्वच्छता से, और कुल की रक्षा जो है हमारे कार्यों से, अच्छे कार्यों से हमारे कुल की रक्षा होती है। अगला दो श्लोक और बच रहा है, जल्दी से देख लीजिए। आगे देखिए क्या कहता है, सुलभा पुरुष राजन, सुलभा पुरुष राजन, महात्मा विदुर जो है धृतराष्ट्र कह रहे हैं, सुलभ पुरुष राजन सततम प्रियवादिनः अप्रियस्तो पथस्य वक्ता श्रोता च दुर्लभः। फिर से एक बार देखिए, सुलभ पुरुष राजन सततम प्रियवादिनः अप्रियस्तो पथस्य वक्ता श्रोता च दुर्लभः। कहता है कि हे राजन, हे राजन, सुलभा पुरुषा, वैसा पुरुष सदैव प्रिय बोलने वाला, कैसा? सततम प्रिय वादिना, सदैव प्रिय बोलने वाला, यहाँ पर पुरुष होगा, सदैव प्रिय बोलने वाला पुरुष, सदैव जो है एकदम मीठा मीठा वाणी बोलने वाला पुरुष जो है हमेशा आपको सुलभ मिलेगा, जहाँ भी जाइएगा आपको मिल जाएगा। मतलब अगर आपको कोई जो है लूटना चाहता है, आपसे कुछ लेना चाहता है, तो हमेशा वो प्रिय बोलेगा। आपका जो विनाश करना चाहता है वो हमेशा प्रिय बोलेगा, ताकि जो है आप क्या हो सकें, उसके बातों में आ सके। तो कहता है कि हे राजन, कहता है सदैव प्रिय बोलने वाला व्यक्ति जो है सुलभ है। सदैव प्रिय बोलने वाला व्यक्ति क्या है? सुलभ है। हमेशा जो प्रिय बोलता है वैसा व्यक्ति जहां भी खोजिए वहां मिल जाएगा। आगे देखिए क्या कहता है, अप्रियस्तु पथस्य किंतु अप्रिय और हितकर बोलने वाला, अप्रिय और हितकर बोलने वाला, वक्ता श्रोता न बोलने वाला और श्रोता मतलब सुनने वाला, चा मतलब और, दुर्लभा मतलब बहुत दुर्लभ है, मतलब खोजला पर भी नहीं मिलेगा। फिर ध्यान से सुनिए, कहता है अप्रियस्तु पथस वक्ता श्रोता चा दुर्लभा, कहता है कि अप्रिय और हितकर बोलने वाला, जब बोलेगा तो तुमको कड़वा लगेगा, लेकिन जो बात बोलेगा तुम्हारे उचित के लिए, तुम्हारे ही भला के लिए बोलेगा, तो ने वैसा बोलने वाला मिलता है और ना ही वैसा कोई सुनने वाले बोलता है। तो दोनों क्या है, बल दुर्लभ है। जैसे कि मान लीजिए कि आपके माता पिता हैं तो हर हमेशा हमेशा जो है आपको डांटते हैं, हर हमेशा पढ़ने के लिए कहते हैं, और जब पढ़ने के लिए कहते हैं तो आपको बहुत बुरा लगता होगा, कड़वा लगता है कि हमेशा पढ़ते पढ़ते मर जाइए कि, लेकिन जो बोल रहे हैं आपको पढ़ने के लिए सुनने में कैसा लगा, कड़वा, लेकिन जो बोल रहे हैं तुम्हारे हित के लिए बोल रहे हैं। अगर तुम मन लगा के पढ़ते हो बाबू तो तुम्हारा रिजल्ट सुधरेगा, उनको रिजल्ट से कोई मतलब है नहीं, उनको दसवां परीक्षा देना नहीं है, लेकिन फिर भी आपको बोलो बोलेंगे माता पिता कि पढ़ो मन से, तो आपको जो है क्या लगेगा, बहुत खराब लगेगा। तो वही कह रहा है कि हमेशा जो है आप प्रिय और हितकर बोलने वाला, तो ने बोलने वाला मिलता है और ना ही सुनने वाला। देखो एक बार बोले, दो बार बोले और तुम उल्टा पुल्टा डांट दिया मम्मी पापा को, अगर गुरुजी तुमको मारे उसके बाद जो है ट्यूशन जाना ही बंद कर दिया, तो क्या हो जाएगा, तो आपका जो माता पिता है बोलना ही बंद कर देंगे। तो जब बोलना बंद तो सुनना भी बंद हो गया। तो वैसा व्यक्ति ने बोले वाला मिलता है और ना ही सुनने वाला व्यक्ति मिलता है। आगे सुनिए, अगर आपका कोई हित चाहते हैं तो हमेशा उनका बात जो होगा कड़वा होगा, क्योंकि हर हमेशा चाहेंगे कि आपका क्या हो, भला हो, और उचित जो होगा वही बताएंगे। लेकिन जो आपको जो है ठगना चाहेगा, लूटना चाहेगा, वो मीठा मीठा बोलेगा, तो समझ जाना है कि मीठा बोल रहा है तो ठगेगा। आगे देखिए, पुण्याः महाभागा पुण्याक्षाग्रे दीप्तयः श्री स्त्रियाः श्रेयो गृहस्थो अस्मात् द्रक्षयः विशेषतः। फिर से देखिए, पूजनीया महाभागा पुण्याक्षा गृहदीप्तयः स्त्रियः स्त्रियो गृहत्योक्तम गृहस्थोक्तम अस्माद्रक्षयः विशेषतः। कहता है कि स्त्री घर की लक्ष्मी होती है। स्त्री घर की क्या होती है? लक्ष्मी होती है, घर को प्रकाशित करने वाली होती है। तो घर की लक्ष्मी होती है, स्त्री जो होती है क्या होती है? घर की लक्ष्मी होती है और घर को प्रकाशित करने वाली होती है। तो स्त्री जो है क्या, स्त्री को घर की प्रकाशित करने वाली का मतलब ये नहीं कि स्त्री घर में रहेगी तो पूरा लाइट बत्ती की जरूरत नहीं पड़ेगा, नहीं, यहाँ पर प्रकाशित का मतलब जो है खुशी, प्रकाशित के मतलब खुशियाँ देने वाली होती है। स्त्री जो होती है क्या करने वाली होती है? खुशियाँ प्रदान करने वाली होती है। नहीं तो आप देखे होंगे कि अगर आप जो है हमेशा माता पिता के साथ रह रहे हैं तो हम हर हमेशा खुश, लेकिन वही मम्मी जो है किसी प्रकार से शादी ब्याह में या कहीं भी मम्मी दीदी सब चल गई, अब बच गए केवल घर में पुरुष। अब देखिए एकदम घर जो है सुनसान लगेगा, हर हमेशा तुम पढ़ के जाएगा, खोजेगा मम्मी कहाँ है। तो क्या पता चल रहा है कि स्त्री जो होती है घर को क्या करने वाली होती है? प्रकाशित करने वाली होती है। आगे कहता है पुण्य पुण्या पूजनीया महाभागा पुण्याक्षा, और वह वह जो है प्रकाशित करने वाली होती है और पुण्यमयी, और स्त्री जो है पूजनीय कही गई है। स्त्री जो है क्या मानी जाती है? पूजनीय, मतलब इसकी पूजा किया जाना चाहिए, पूजा किया जाना चाहिए मतलब उससे अच्छा जो है व्यवहार किया जाना चाहिए हर हमेशा जो है। आगे देखिए क्या कहता है, अस्मात् रक्षया विशेषता, और इसलिए वह विशेष रूप से रक्षा के योग्य होती है। मतलब स्त्री जो होती है घर घर की लक्ष्मी होती है और घर को प्रकाशित करने वाली होती है, वह पुण्यमयी और पूजनीय कही जाती है। इसलिए जो है विशेष रूप से हम लोगों के द्वारा स्त्रियों की रक्षा किया जाना चाहिए, हर हमेशा हेल्प किया जाना चाहिए, उसके साथ कभी गलत व्यवहार नहीं किया जाना चाहिए। आगे देखिए, आगे कहता है आकृतिम विन्यो हन्ति हन्त्यनर्थ पराक्रमः हन्ति नित्यम क्षमा क्रोधमाचारो हन्त्यलक्षणम। कहता है आकृतिम विन्यो हन्ति, विनम्रता से आकृति का नाश हो जाता है। विनम्रता से आकृति मतलब होता है अपयस, अपयस मतलब बदनामी। आकृतिम विन्यो हन्ति, आकृतिम विन्यो हन्ति, विनम्रता से जो है आकृति मतलब अपयस बदनामी का नाश होता है। अगर आप चाहते हैं कि बदनामी से बचे तो आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको विनम्र बनना पड़ेगा। और जब आप विनम्र बन जाइएगा तो गलत काम करने से क्या हो जाइएगा, बच जाइएगा। और गलत काम करने से बच जाइएगा तो आप बदनामी से भी क्या हो जाइएगा, बच जाइएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि बदनामी से बचना है, और जब बदनामी से बचना है, जब बदनामी से बचना है तो आपको जो है विनम्रता लाना होगा, आपके अंदर दयालुता लाना होगा। आगे देखिए क्या कहता है, हंत्य अनर्थ पराकर्मा, हंत्य अनर्थ पराकर्मा, पराक्रम से, पराक्रम मतलब होता है शक्ति, पराक्रम मतलब होता है शक्ति, शक्ति से जो है अनर्थ का नाश हो जाता है, शक्ति से जो है अनर्थ का नाश। अगर मान लीजिए कि कोई बहुत ज़्यादा अनर्थ कर रहा है, बहुत ज़्यादा अत्याचार कर रहा है, तो आप जो है उससे कई गुना शक्ति बढ़ाइए और आप उसका विरोध करिए तो उस अनर्थ का क्या हो जाएगा, नाश हो जाएगा। जैसे देखिए आप सुने होंगे माँ दुर्गा और महिषासुर जो हुआ था, महिषासुर का अत्याचार जो है पृथ्वी पर बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, तो माँ दुर्गा जो थी उससे कई गुना शक्तिशाली, और जब उस अपने शक्ति से क्या की उस पर पराक्रम की, मतलब उस पर आक्रमण की, मतलब उससे युद्ध की, उसका विरोध की, तो जो महिषासुर था उसका अत्याचार जो था, उसका जो अनर्थ था क्या हो गया, खत्म हो गया। तो अनर्थ का नाश जो होगा किससे, पराक्रम से, मतलब शक्ति होना चाहिए। अगर आपको कोई मारा और मारा आप कमजोर है उसका विरोध करिएगा तो उसका और दो तीन फैट दे देगा। लेकिन क्या करो, अगर कोई मारा और तुम खूब शक्तिशाली पहले बन जाओ, नहीं तो अपने माता पिता भाई बहन जे भी है दोस्त सब के बोला और वो अकल्ले बचा, अब अकल्ले बचा तो वो कमजोर पड़ गया। अब उसके बाद दो तीन फैट हुमच के दे दो, तो हुमच के दे दिया तो क्या हुआ कि तुम शक्ति का उपयोग किया और जिससे उसका अनर्थ क्या हो जाएगा, खत्म। वो दोबारा जो है कहियो तोरा से टढ़ियाएगा नहीं, क्योंकि उसको पता है कि फिर ही दे देगा। आगे देखिए, हंति नित्यम क्षमा, हंति नित्यम क्षमा क्रोधम, कहता है हंति नित्यम क्षमा, क्षमा करने से नित्य प्रतिदिन जो है आपको क्षमा करने से आपका क्रोध का नाश हो जाएगा। अगर आपके साथ कोई गलत किया आप उसको क्षमा कर दीजिए, क्षमा करते रहिए, रोज क्षमा करिए, रोज क्षमा करिए, तो आपके अंदर जो क्रोध है उसका नाश हो जाएगा, फिर आपको गुस्सा नहीं आएगा। और ये नहीं कि एक दिन जो है क्षमा कर दिया और दूसरा दिन टलियाया तो कर जोड़ जाड़ के दो तीन पटका और लगा दिया, हुमच के दे दिया, तो वैसे नहीं। अगर आप जो है नित्य प्रतिदिन, दिन प्रतिदिन जो है आप क्षमा करते हैं, दिन प्रतिदिन जो है आप क्षमा करते हैं, तो इससे आपका क्रोध का क्या हो जाएगा, नाश हो जाएगा। आगे कहता है आचरो हंत्य अलक्षणम, कहता है कि सद आचरण से, सही व्यवहार से कुलक्षण, कुलक्षण मतलब गलत लक्षण, कुलक्षण मतलब गलत लक्षण का नाश हो जाता है। मतलब अगर आपके अंदर जो है सदाचार आ जाए, अच्छा व्यवहार आ जाए, तो आपके गलत लक्षणों का क्या हो जाएगा, नाश हो जाएगा। और इस प्रकार से हमारा chapter जो है 10 का 10 श्लोक क्या हो गया, खत्म हो गया। अगले पार्ट में जो है हम इसका ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव और साथ ही साथ जो है क्वेश्चन बैंक जो इक-, जि-, 2011 से लेकर के 2023 तक जितना भी नीति श्लोका से ऑब्जेक्टिव और उसके बाद सब्जेक्टिव 2 नंबर का क्वेश्चन पूछा उसको कवर करेंगे। तो आप जो है अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और इसको अधिक से अधिक शेयर करें ताकि अगला वीडियो जो हम बना सकें।